Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो marketing का टॉपिक लेके आए हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आज जो टॉपिक लेके आए हैं उसका नाम है that is the product mix. Product mix, जैसे कि अभी हम सिंपल से अगर बात करें एक एग्जांपल के साथ कि product mix होता क्या है, इसमें क्या है कि कोई भी बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं, बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, तो वो क्या करती हैं कि अपने काफ़ी सारे प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करती हैं। वो चाहे इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स हों, चाहे इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम्स हों, तो वो हर एक जो ब्रांड है, हर एक जो ब्रांड कह सकते हैं कंपनी है, वो एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स बनाती है, ठीक, उसके लिए वो जानी जाती है। जैसे हैवल्स की बात करें तो हैवल्स इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के लिए जानी जाती है, ठीक है। और अगर हम बात करें, आ, कोई और एग्जांपल ले लो, जैसे सैमसंग, सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए जानी जाती है, ठीक है। तो इसे हम कह सकते हैं कि जैसे product mix में क्या आता है, there is a combination of, combination of all products, combination of all products offered, offered for sale by a company. काफ़ी सारे जो प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स है, हैवल्स इलेक्ट्रिकल्स है, जो इलेक्ट्रिकल्स मतलब वो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस बनाती हैं, वो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस से, से जुड़े हुए सारे प्रोडक्ट्स बनाएगी, चाहे वो फ़ैन हो, चाहे वो, अ, ट्यूबलाइट हो, चाहे वो मिक्सर एंड ग्राइंडर हो, ये सारी चीज़ें क्या है, जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है वो सभी की सभी जितने भी कोई पर्टिकुलर ब्रांड प्रोडक्ट्स बनाएगा वो मार्केट में लॉन्च करेगा, तो उसे हम बोलते हैं that is the product mix. तो product mix की थ्री, इसे हम क्या कह सकते हैं, थ्री डायमेंशंस हैं, तीन डायमेंशंस हैं जिसके पैमाने पे हम product mix को माप सकते हैं। तो वो क्या हो सकती है, that is the breadth, depth और कंसिस्टेंसी। ब्रेड्थ, डेप्थ और कंसिस्टेंसी। ब्रेड्थ में क्या है, there is a number of और वैरायटी, नंबर और वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर्ड, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, manufactured by a single, by a single manufacturer.
by a single manufacturer. Breadth मतलब नंबर और variety of products manufactured by a single manufacturer. जो भी वैरायटीज वो बनाएगा, देगा, मार्केट में लॉन्च करेगा। मैं जैसे एग्जांपल दी, हैवेल्स की ही एग्जांपल ले ली मैंने। जैसे मैंने क्या कहा कि हैवेल्स के क्या है, हैवेल्स के क्या है हमारे पास फैन है, हैवेल्स के हमारे पास क्या है, मिक्सर एंड ग्राइंडर है। तो ये क्या है, जो जितनी भी वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स, जैसे हमारे जितने भी इलेक्ट्रिकल स्विचेस हैं, ठीक है, तो वो सारे के सारे जो वो जो भी जो सारे के सारे नंबर और वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स जो एक मैन्युफैक्चरर मार्केट में लॉन्च करेगा उसे क्या कहते हैं, वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स। मैं, मैं अलग-अलग नहीं बात कर रहा, मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस की। एग्जांपल कौन सी दे रहा हूँ, हैवेल्स की। हैवेल्स इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस बनाती है, तो उसमें, उसमें हमारे पास क्या आ सकते हैं, दैट इज द फैन, जैसे स्विचेस, मिक्सर एंड ग्राइंडर वगैरह आ सकता है। तो ये इसे क्या बोलते हैं, दैट इज द ब्रेड्थ। क्या बोलते हैं, दैट इज द ब्रेड्थ। तो डेप्थ में क्या आएगा, डेप्थ मतलब असॉर्टमेंट ऑफ, असॉर्टमेंट ऑफ जो अपने प्रोडक्ट उन्होंने बनाए, ठीक है, उसके क्या है, अलग-अलग साइज हो सकते हैं, अलग-अलग कलर्स हो सकते हैं, अलग-अलग मॉडल्स हो सकते हैं, ठीक है, within each product line, within each product line. जैसे टाटा मोटर्स की भी बात करूं मैं, मैं टाटा मोटर्स की Product Line ली मैंने, मैंने क्या ली, टाटा प्रोडक्ट्स, ठीक है। टाटा इंश्योरेंस भी आ सकती है, अलग-अलग भी आ सकते हैं, पर मैंने क्या किया, टाटा प्रोडक्ट, टाटा मोटर्स की बात की। टाटा मोटर्स में क्या आएगी, कार्स आएंगी, ठीक है, उनके जो गाड़ियां आएंगी, तो उसे हम बोल सकते हैं number of variety of products को हम क्या बोल सकते हैं, दैट इज द ब्रेड्थ। पर अगर उन वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स में भी अलग-अलग साइज हैं, उनके अलग-अलग कलर्स हैं, उनके अलग-अलग मॉडल्स हैं, तो उसे हम बोलते हैं दैट इज द डेप्थ। इसकी एग्जांपल ये ना, हमने हैवेल्स की बात की है, तो हैवेल्स में मैंने बात की तो हमने क्या कहा कि हैवेल्स में अलग-अलग वो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज में फैंस बना रही है, स्विचेस बना रही है, मिक्सर और ग्राइंडर बना रही है। पर फैंस की भी अगर बात करूं तो फैंस में भी उनके अलग-अलग साइज हैं, अलग-अलग कलर्स हैं, अलग-अलग मॉडल्स हैं with in each Product Line. इसका क्या मतलब, within each Product Line, Product Line का मतलब कि जो, जो एक मान लो हम कहते हैं टाटा मोटर्स भी है, टाटा इंश्योरेंस भी है, हम सिर्फ और सिर्फ एक Product Line की बात की है, दैट इज अ टाटा मोटर्स की। हमने एक Product Line की बात की है, दैट इज अ हैवल इलेक्ट्रिकल्स की। तो वो जो भी प्रोडक्ट बनाएँगे उनके डिफरेंट डिफरेंट साइजेस होंगे, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स होंगे, डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स होंगे, ठीक है। तो उसके बाद हमारी क्या आती है, that is the, that is the consistency. Consistency का मतलब क्या है? That is the close relationship of various product lines. जो पर एक Product line है, जो भी Product line होगी उनमें आपस में क्या होगी, क्लोज रिलेशनशिप होगा। जैसे ये सारे जो, जो भी मैं बात कर रहा हूँ, हैवेल्स की बात कर रहा हूँ, चाहे मैं बजाज इलेक्ट्रिकल्स की बात कर दूँ, मान लो मैं बजाज इलेक्ट्रिकल्स की बात कर रहा हूँ, तो बजाज इलेक्ट्रिकल्स में सारे क्या है, फैंस, लैंप्स वगैरह, ये सारे क्या है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है। इसका मतलब उनमें आपस में क्या है, क्लोज रिलेशनशिप होगा, ठीक है। पर अगर यहीं पे मैं एक एग्जांपल ले लूँ, जैसे, आ, गोदरेज है, है ना, यहाँ से ऊपर लिख लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे मिटा के, जैसे गोदरेज है, गोदरेज सोप भी बनाता है, गोदरेज लॉक्स भी बनाता है। अब ये Product line और ये Product line डिफरेंट होगी। गोदरेज लॉक और गोदरेज सोप, इनमें क्या है, इनकंसिस्टेंसी। गोदरेज सोप भी बना रहा है, गोदरेज क्या कर रहा है, गोदरेज क्या कर रहा है, लॉक्स भी बना रहा है, पर इन दो Product लाइंस में आपस में कंसिस्टेंसी नहीं होगी। ये दोनों क्या है, डिफरेंट डिफरेंट Product लाइंस हैं, ठीक है। With in same Product line जो होगा उनमें जो भी प्रोडक्ट आएँगे उनमें आपस में कंसिस्टेंसी होगी, पर डिफरेंट डिफरेंट Product लाइंस में आपस में कंसिस्टेंसी नहीं होगी। दैट इज द इनकंसिस्टेंसी, उसमें इनकंसिस्टेंसी होगी। बजाज इलेक्ट्रिकल्स की बात करेंगे ना, या बजाज इलेक्ट्रिकल्स की बात करेंगे, हैवेल्स इलेक्ट्रिकल्स, अ, की बात करेंगे, तो वो सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं, उनमें आपस में कंसिस्टेंसी है। गोदरेज की बात करेंगे तो गोदरेज के सोप भी बनाता है, गोदरेज लॉक्स भी बनाता है, तो दोनों में आपस में कंसिस्टेंसी नहीं होगी, क्योंकि ये दोनों ही डिफरेंट डिफरेंट Product लाइंस हैं, ठीक है। तो ये है हमारा product mix, ठीक है। product mix kya hai कि जितने भी प्रोडक्ट्स मार्केट में कोई ब्रांड, कोई ब्रांड है वो ऑफर करेगा, ठीक है, या हम कह सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट जितनी भी Product लाइंस हैं उन सभी को मिला ले तो क्या बन जाती है, दैट इज द <coughs> सॉरी, तो क्या बन जाता है, that is the product mix बन जाता है।
अगले लेक्चर में हम Product लाइंस पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो उसकी product mix की तीन डायमेंशन है, थ्री डायमेंशनल है, that is the breadth, that is the depth, consistency. Breadth जितने भी number of varieties of products manufactured by single manufacturer, जितने भी वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स दे रहा है एक Product line में, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं, ब्रेड्थ। उन जो ब्रेड्थ में जितने भी हमारे प्रोडक्ट्स होंगे उनके डिफरेंट डिफरेंट साइजेस, उनके कलर्स, उनके मॉडल्स, उन्हें हम बोलते हैं डेप्थ। कंसिस्टेंसी क्या है? कंसिस्टेंसी क्या है कि जो Product line होगी उनमें, Product line में जितने प्रोडक्ट होंगे उनमें आपस में क्या होना, कंसिस्टेंसी होना, उनमें क्या होना, कंसिस्टेंसी होना। तो मैंने एक एग्जांपल दे दी यहाँ पे गोदरेज की, जिस-, जिसमें दो डिफरेंट डिफरेंट Product लाइंस हैं, उनमें आपस में कंसिस्टेंसी नहीं होगी, वो उनमें क्या होगी, दैट इज द इनकंसिस्टेंसी होगी। This is product mix. Hope कि आपको आज का marketing का टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इजाजत दीजिए, thank you, good bye, take care.